नमस्ते मैं सोमा पाठाक आप सबकी वेल विशर आज आप लोगों को होली फायर के बारे में थोड़ा सा जानकारी देने वाली हूं पर नेक्स्ट वीडियो में इससे भी जादा इंट्रस्टिंग जो बेनिफिट्स हैं इसके बारे में डिसकस करूँगी तो आज सिर्फ जानते हैं होली फायर क्या है इससे पहले मैंने बहुत सारे वीडियो बनाए हैं जिन में आप लोगों उसे उसुई रेकी का इंट्रोडक्शन दिया है उसुई रेकी कैसे हमें हील करता है उसुई रेकी के कितने लेवल्स हो द्वारा एफिलियेटर हो चुका है जो स्पर्श चिकिट्सा के नाम से जाना जाता है आज हम जानेंगे होली फायर रेकी के बारे में जो जिसे हम पवित्र अगनी भी कहते हैं होली फायर रेकी 2014 में विलियम ली रैंड जो ICRT मतलब इंटरनेशनल सेंटर आफ रेकी ट्रेनिंग USA में जो है स्थित उनके करनधार है उन्होंने 2014 में उस्वी रेकी को ही अपग्रेडेशन करके हमें होली फायर रेकी का उपहार दिया है जो हमें जितना पावरफुल उस्वी रेकी है उस्वी रेकी सेल्फ हीलिंग और डिस्टन्स हीलिंग है बियार रेकी उससे कई घुना जादा पावरफुल है और इन्स्टन्टलि हमें हील करता है और दूस्रों को हील करने में मदद करता है उस्वी रेकी में तोड़े बहुत डिफरेंसेज है उसके बारे में मैं तोड़ा जानकारी देती हूं आप लोगों को आज उस्वी रेकी के first degree attainment लेने के बाद कम से कम 21 days self healing जिसे हम आत्मसुद्धी भी कहते हैं उस practice को करने के 21 days बाद ही minimum 21 days बाद ही हम उस्वी रेकी के second degree जो distance healing होता है उसका attainment ले सकते हैं पर holy fire में हम दो दिन में ही first degree and second degree एक साथ ले सकते हैं और एक ही साथ हम first degree practice और second degree जो distance healing का course होता है वो एक साथ हम सीख सकते हैं और start भी कर सकते हैं उस्वी रेकी में जिसे हमें रेकी गुरु द्वारा attainment दिया जाता है या initiation दिया जाता है पर holy fire रेकी powerful बहुत ज़्यादा powerful है क्योंकि ये third heaven से universe से direct student के उपर या candidate के उपर घेजा जाता है जिसके वज़े से इसका power instantly healing में help करता है और बहुत ज़्यादा powerful होता है उस्वी रेकी से उस्वी रेकी के लिए हमें कम से कम 21 days तो 24 points या 26 points का healing ज़रूर करना होता है must होता है और फिर बाद में उस practice को हम कम करके 12 points में कर सकते हैं पर holy fire initiation sorry holy fire का placement या ignition लेने के बाद हमें वही practice जो उस्वी रेकी में 36 minutes का time लगता था या 1 hour 18 minutes का time लगता था वही practice वही self healing हम मात्र 10 minutes में कर सकते हैं और यह एक साथ हम खुद की healing साथ ही साथ हमारे प्रियजनों की healing या किस दोस्तों की healing सभी के साथ एक साथ हम healing कर सकते हैं holy fire में यह instantly काम करता है इससे आपको समझ में आ रहा है कि उस्वी रेकी और holy fire में difference क्या है उस्वी रेकी में attunement दिया जाता है या initiation दिया जाता है पर holy fire में उसे गुरू के द्वारा directly attunement या initiation नहीं दिया जाता है दिख्षा नहीं दिया जाता है universe के तरफ से वो दिया जाता है इसलिए इसे initiation या attunement नहीं कहते है इसे कहते है holy fire में हम उसे कहते है ignition सबसे पहले हम रेकी first degree and second degree placement and then ignition होता है जो master level में master placement और master ignition होता है ऐसे courses में divide किया गया है ऐसे levels में divide किया गया है उसके बार में details में आप लोगों को बाद में बता होगी तो आपके हाथ में अगर थोड़ा सा समय जादा है आपको खुद heal करने के लिए तो आप जरूर उसी रेकी किसी योग्य रेकी गुरू से attainment लीजिए, initiation लीजिए और उनके guidance के through जैसे वो सिखाएंगे जैसे वो guide करेंगे उसी हिसाफ से आप self healing कीजिए 1 hour 18 minutes का और फिर अपने problems को heal कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो holy fire रेकी का placement first and second degree का एक साथ दो दिन में ले सकते हैं और एक ही फाइदा कम समय में बहुत जादा फाइदा आप महसूस करेंगे holy fire का experience जो होता है वो amazing होता है out of the world होता है इसके बारे में मैं किसी और वीडियो में बताऊंगी आप आप लोग यह holy fire सिखिए या उसी रेकी सिखिए पर जो भी सिखेंगे मैं guarantee देती हूँ अगर आप self healing नियमित करेंगे और खुद की healing के साथ साथ दूसरों को heal करेंगे तो आपके life में positivity 100% आएगी और आपके हर एक problem का solution आपको खुद मिलेगा और वो भी आपके टीचर के आपके रेकी गुरू के guidance के साथ उनके help के द्वारा आज यहीं तक नमस्ते